Hello everyone, welcome back. तो वीडियो शुरू करने से पहले kindly please subscribe my channel and also hit the bell icon ताकि आप कोई भी आने वाली नोटिफिकेशन मिस ना करें। तो चलिए बिना देरी के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत होती है हमारी फीमेल लीड एंड उसकी दो बेस्ट फ्रेंड से। हमारी फीमेल लीड का नाम है यून संग, उसकी दोनों फ्रेंड है जिसमें एक का नाम है सूजी एंड एक का नाम है सुख। यहाँ पर उसकी दोनों बेस्ट फ्रेंड उसके साथ बैठी होती हैं। वो उससे पूछ रही थी कि यार तुम और तुम्हारा बॉयफ्रेंड एक साथ थे तो रोमांटिक सा माहौल बना नहीं। तभी वो कहती है रोमांटिक वो बात छोड़ो, तुम पहले मेरा दुखड़ा सुनो। बताती है कि जब वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ पैकिंग कर ही रही थी, उसे वहाँ पर पता चला कि उसका एक्स बॉयफ्रेंड उसके करंट बॉयफ्रेंड का फ्रेंड है एंड ये दोनों एक दूसरे को हाई स्कूल से जानते हैं बिकॉज़ दोनों साथ में ही पढ़े हैं। फिर दैट उसका बॉयफ्रेंड उसके लिए खाना लेने के लिए गया था। जब वो उसके पास आता है वो कहता है कि यून are you okay. इसके बाद उनके बिहेवियर में बड़ा ही अंतर आ जाता है। उससे दूर भागती है और कहती है कि हाँ मैं ठीक हूँ, तुम दूर ही रहो तो बेटर है। इसके भी वो कहती है कि मुझे अभी भी जाना है। तभी उसका बॉयफ्रेंड कहता है कि यार तुम अभी तो आई हो, अभी जाने लगोगी। तभी वो कहती है कि हाँ मेरी मॉम ने मुझसे कहा है कि अभी मुझे घर जाना है ना कुछ सामान भी ले जाना है। तभी वो कहता है कि एक मिनट, तुम्हारी मॉम तो जापानी थी। तभी वो कहती है कि हाँ उन्होंने जापान से कॉल किया था कि मुझे कुछ सामान लेकर घर पर जाना है। इसके बाद वो उनसे कहता है कि क्या मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ, तो वो बहुत ज़ोर से चिल्लाती है, वो कहती है यानी बिल्कुल नहीं, मैं चली जाऊंगी, तुम्हें ज़रूरत नहीं है। इसके बाद वो उसे थोड़ा कूल रहने के लिए एक्सप्रेशन देती है ताकि वो ज़्यादा शक ना करे। इसके बाद बेचारा सोचता है कि यार इससे क्या हो गया, मतलब भूत वूत तो नहीं लग गया, इतने अचानक से इतने गंदे एक्सप्रेशन, बिहेवियर में इतना चेंज। इसके बाद यून दबे पाँव वहाँ से निकल जाती है। वो अपने दोनों बेस्ट फ्रेंड्स को ये भी बताती है कि अगर वो दोनों फ्रेंड एक दूसरे को मिल गए एंड मेरे एक्स बॉयफ्रेंड ने मेरे करंट बॉयफ्रेंड को मेरे किस करने का तरीका बता दिया तो वो कहती है कि बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग रहेगा, उसे क्यों से नहीं मिलना चाहिए। तभी वो अपने ब्रेकअप वाला दिन याद करती है कि वो अपने एक्स बॉयफ्रेंड, मतलब जब तो उसका करंट था, उससे मिलने के लिए गई थी, तब वो उसे पूछती है कि तुम मेरे कॉज का जवाब क्यों नहीं दे रहे। तभी उसका बिहेवियर बहुत ही ज़्यादा वियर्ड रहता है। वो कहता है कि हाँ मैं नहीं दूंगा बिकॉज़ मैं और सारी लड़कियों के साथ बिजी था, तो तुम पर ध्यान देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद यूं उससे पूछती है कि क्या तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो। तभी उसका बॉयफ्रेंड कहता है कि हाँ, और अभी ये बेटर रहेगा कि हम दोनों ब्रेकअप कर लें। इसके बाद उनको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, वो उसको उठाकर मारने लगती है। <laughs> इसके बाद उसका बॉयफ्रेंड उसका हाथ पकड़ता है और वो कहता है कि सुनो, आज से ही ब्रेकअप, ना अब से मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ ना तुम मेरी गर्लफ्रेंड। इसके बाद हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं हमारी फीमेल लीड से कि उसे थोड़ा जेंटल रहकर उससे सीधा ना कहकर वापस आ जाना चाहिए था, बट ऐसा नहीं होता। उसका ब्रेकअप भी काफ़ी एम्बेरसिंग होता है। इसके बाद वो रोने लगती है एंड शी सैड यार प्लीज़ मान जाओ, ऐसे कौन ब्रेकअप करता है, मैं तुमसे ब्रेकअप करना नहीं चाहती। इसके बाद वो उसके पीछे भागती है, उसके पैरों से लटक जाती है।
और वो कहती है कि नहीं यार मुझे ब्रेकअप नहीं करना, ऐसी क्या बात हो गई, नहीं नहीं मुझे ब्रेकअप बिल्कुल नहीं चाहिए। इसके बाद वो लड़का कहता है कि यार अच्छी पागल लड़की है, मैंने तो मैंने तो इससे ब्रेकअप का बोल दिया, इसे तो यहाँ से मुँह टेढ़ा कर चला जाना चाहिए था, लेकिन भाई ये तो लटकी पड़ी है। इसके बाद वो काफ़ी कोशिश करती है बट उसका एक्स बॉयफ्रेंड उसकी तरफ देखता भी नहीं है, चला जाता है। इसके बाद वो सड़क पर बैठकर रोने लगती है, तभी उसकी दोनों फ्रेंड आकर उसे कंसोल कराती हैं। इसके बाद अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए जाती है, जहाँ जाना होता है कहीं क्योंग उस लड़के से क्लोज तो नहीं है, तभी क्योंग से वो इस बारे में बात करती है, तभी क्योंग बताता है कि नहीं वो तो अपने हाई स्कूल वाले फ्रेंड से दोबारा मिला भी नहीं। इसके बाद उसे थोड़ी शांति मिलती है एंड वो अपने दोनों फ्रेंड्स को बताने लगती है कि यार अब तो मज़े ही मज़े हैं, उसे कुछ भी नहीं पता। इसके बाद क्योंग इतने में पूछ लेता है कि क्या तुम उस फ्रेंड के बारे में बात कर रही हो, एंड ये सुनकर तो ये उनको बहुत ही बड़ा झटका लगता है। वो कहती है कि नहीं नहीं, बट अगली बार उसे याद आता है कि यार इसमें छुपाने वाली क्या बात है, वो था कभी लेकिन अब करंट में तो क्यों ही है, तो छुपाने की कोई बात ही नहीं है। इसके बाद वो कह देती है कि हाँ वो हम दोनों बहुत पहले बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड थे, बट अब कोई बात नहीं है, अब तो दिन गए एंड बात भी चली गई, तो अब तो इस बारे में ध्यान देने की ज़रूरत ही नहीं है। इसके बाद क्योंग बड़ी जेंटली कहता है कि ठीक है कोई बात नहीं, एंड पास्ट में जो था वो तो था ही, लेकिन प्रेजेंट में मेरे बाद कोई नहीं होना चाहिए। इसके बाद यून उससे वैसे ही इम्प्रेस होती है, वो कहती है कि हाँ तुम्हारे बाद तो वैसे भी कोई नहीं है। आफ्टर दैट ये दोनों अपनी ड्रिंक एंजॉय करते हैं एंड काफ़ी मज़े करते हैं। इसके बाद हमें यून की एक और फ्रेंड की स्टोरी दिखाई जाती है जिसका नाम है सोक। दरअसल बेचारी का कोई बॉयफ्रेंड नहीं है एंड उसने काफ़ी लड़कों पर ट्राई भी मारा, बट बेचारी का किसी के साथ भी ज़्यादा देर तक रिलेशनशिप चल नहीं पाया। अपने सीक्रेट शेयर करती है कि एक बार तो एक तो चलती राह में एक लड़की ने उसका नंबर मांगा। इसके बाद वो काफ़ी कॉन्फिडेंस फील करती हुई जा रही होती है, तभी उस लड़के के कुछ निकम्मे से दोस्त पीछे से भाग कर आते हैं एंड वो खुश होते हैं बिकॉज ये उस लड़के का डेयर था, वो मुझसे कुछ इम्प्रेस विम्प्रेस तो था नहीं, बस अपना डेयर पूरी करने के लिए मुझसे नंबर मांगने के लिए आया था। इसके बाद क्या था, सुख को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, वो बाद वो बहुत ही भयानक तरीके से उन तीनों पर चिल्ला देती है। इसके बाद बेचारे लड़के वहाँ से डर कर भाग जाते हैं, वो कहते हैं कि यार ये क्या दिन दहाड़े भूत और देख लिया। वो लड़के उसे डर कर भाग जाते हैं। इसके बाद सुख को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। आफ्टर दैट वो एक ब्लाइंड डेट पर भी जाती है, उससे उसका मामला काफ़ी सेट चल ही रहा था, तभी उसे सुबह उसके बॉयफ्रेंड का कॉल आ जाता है और अभी वो बिल्कुल भी तैयार नहीं थी और उसकी हालत भी काफ़ी बुरी थी, वो अभी सोकर उठकर आई थी। तभी उसका बॉयफ्रेंड उसकी लोकेशन ट्रेस करते हुए उसके घर तक भी पहुंच जाता है, उसे ऐसे कपड़ों में देख लेता है तो भाई साहब उल्टे पैर ही वहाँ से निकलने लगता है। इसके बाद क्या सुख को पता चल जाता है कि यार इसने मुझे ऐसी हालत में देख लिया, मतलब उल्टे पाँव चला गया, अब तो यही मान लो कि उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया। इसके बाद बेचारी अभी तक सिंगल ही है। आफ्टर दैट हम योन की एक और फ्रेंड सूजी को देखते हैं जो कि फैटी तो होती है बट क्यूट भी होती है। इसी के साथ उसका एक हैंडसम सा बॉयफ्रेंड रहता है एंड सूजी का इतना हैंडसम सा बॉयफ्रेंड देखकर सारी लड़कियों को, आसपास वालियों को बड़ी जेलसी फील होती है। वो आसपास बातें बनाने लगती हैं कि ये तो इतनी मोटी है लेकिन उसका इतना हैंडसम सा बॉयफ्रेंड बिल्कुल हीरो जैसा, वो कैसे हो सकता है। लेकिन उसके बॉयफ्रेंड की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड वो सूजी को सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है।
एंड इसका नाम है चैन। दरअसल उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो फैटी है या और कुछ, वो बस इतना पता है कि उसकी गर्लफ्रेंड क्यूट एंड स्वीट है एंड इतना उसके लिए काफ़ी है। सूजी चैन की एक पार्टी में जाती है जहाँ जहाँ पर चैन के दो फ्रेंड सूजी को देखकर उसका काफ़ी मजाक बनाते हैं। सूजी ये सब उनके सामने तो काफ़ी नॉर्मल रखती है एंड फैटी बताती है एंड उन सभी को ऐसा प्रिटेंड बिल्कुल नहीं होने देती कि उसे बुरा लग रहा है। वो कहती है कि हाँ कोई बात नहीं, वो सारी बातें हंसी हंसी में निकाल देती है। बट आफ्टर दैट वॉशरूम में जाकर उसे काफ़ी बुरा लगता है, वो रोती जाती है एंड वो कहती है कि यार ये लोग मेरा इतना मजाक उड़ा रहे हैं। चैन को ये काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। वो सूजी को रोकता भी है कि बस यार अब कितना झूठ बोलोगी, लेकिन सूजी फिर भी इन दोनों की बातों में लगी रहती है। पर जब आखिर में हद हो ही जाती है तो इन दोनों पर चिल्ला देती है। वो कहती है कि तुम लोग समझते क्या हो, वो काफ़ी लंबा चौड़ा भाषण देती है कि मोटे होना कोई बड़ी बात नहीं है, बस दिल से साफ़ होना चाहिए एंड दैट्स ऑल राइट, मेरा बॉयफ्रेंड मुझसे खुश है एंड इससे ज़्यादा मुझे क्या चाहिए। उन दोनों के मुंह बंद हो जाते हैं एंड चैन को भी काफ़ी अच्छा लगता है कि सूजी अपने लिए स्टैंड लेती है। यून, सूक और सूजी बैठे होते हैं। ये सभी अपने बॉयफ्रेंड के साथ पिकनिक पर आए थे। दरअसल सूक का तो कोई है नहीं, लेकिन वो अपनी फ्रेंड के साथ आई हुई थी। ये दोनों यून से पूछते हैं कि तुम्हारा रिलेशनशिप कैसा चल रहा है। तभी यहाँ पर यून बताती है कि बाकी सब तो ठीक है, लेकिन मुझे क्यों को अच्छे से जानना है। जब भी मैं उसके बचपन के बारे में या फिर उसकी फैमिली के बारे में पूछती हूँ तो वो सारी बातें टाल देता है। और वो बताती है कि वो कभी गुस्सा होते हुए नहीं देखा, उन दोनों में कभी झगड़ा नहीं हुआ है, इन दोनों की फ्रस्ट्रेशन भी कभी नहीं निकली। इसके बाद अपना एक मोमेंट शेयर करती है कि जब क्योंग गेम खेल रहा था तो उसने उसकी बहुत ही प्रेशियस चीज़ें तोड़ दी थी। इस पर क्योंग ने उससे कहा था कि इट्स ओके, मैं साफ़ कर लूँगा, तुम बस उठकर खड़े हो जाओ, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी। दोनों फ्रेंड कहती है कि यार ये तो एकदम सही बंदा है, तुझे उससे लड़ाई क्यों करनी है, इतना अच्छा इंसान मिला है जो कि लड़ाई बिल्कुल नहीं करता, तो तुझे लड़ाई करनी है। इसके बाद यून कहती है कि नहीं यार, लेकिन लड़ना भी तो ज़रूरी है ना, लड़ने से ही तो प्यार बढ़ता है, लेकिन वो कभी लड़ता ही नहीं है ना, मैंने उससे कभी चिल्लाते हुए देखा है। After that Yoon and Kyung drink लेने के लिए चले जाते हैं। तभी शॉप पर एक आदमी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा झगड़ा कर रहा था। तब तभी क्योंग उन्हें चुप कराता है। वो कहता है कि आपको सामान लेना हो तो लो, इंस्ट्रक्शन के हिसाब से जो चीज़ें आपको मिल रही हैं उनमें तो कम से कम आप ह्यूमैनिटी दिखाइए। तभी वो बंदा क्योंग पर गुस्सा करता है। वो कहता है कि वो क्योंग से कहता है कि बेटा यार एज देखो अपनी, मैं इतना बड़ा हूँ तो तुम्हें मुँह चलाने की ज़रूरत नहीं है। तभी क्योंग कहता है कि अगर आप बड़े हैं तो उसके हिसाब से अपना बिहेवियर भी तो रखिए। इसके बाद वो काफ़ी गुस्से में आ जाता है एंड दो चार बातें भी सुना देता है। And that's was the first time जब यून ने उसे गुस्सा होते हुए देखा था। वो सोचती है कि यार ये गुस्सा भी होता है, लेकिन बंदा लगता क्यूट है, भले गुस्सा हो या फिर खुश हो। इसके बाद वो सामान लेकर बाहर जाने लगता है। आफ्टर दैट यून उससे कहती है कि मैंने तुम्हें पहली बार गुस्सा होते हुए देखा है। तभी क्यों कहता है कि क्या तुम्हें बुरा लगा, I am sorry यार, मुझे ऐसे गुस्सा नहीं होना चाहिए। तभी तभी यून कहती है कि नहीं यार बहुत अच्छा लगा तुम्हें गुस्सा होते देखकर, एकदम कलेजे को ठंडक मिल गई। मुझे लगा था कि तुम नॉर्मल इंसान नहीं हो, बट अभी पता चला कि यार तुम नॉर्मल हो। इसके बाद वो अपने फैमिली के बारे में बताने लगता है कि उसकी मॉम काम पे बहुत ही ज़्यादा बिजी रहती थी एंड इसकी वजह से उसी से बात करने का टाइम भी नहीं मिलता था। वो हमेशा ज़्यादातर अकेली रहा है, इसकी वजह से उसका बिहेवियर ऐसा है ही नहीं कि वो दूसरों पर चिल्लाए या फिर कुछ और करे। उसकी बातें सुनकर थोड़ी इमोशनल हो जाती है। तभी क्यों उसे दोबारा सॉरी बोलता है, कहता है कि सॉरी यार मैंने तुम्हें दोबारा इमोशनल कर दिया क्या। तभी योन कहती है कि यार ये कितना सही बंदा है, कितनी बार सॉरी बोलेगा। उसके बाद योन अपने घर पर जाती है जहाँ पर उसका भाई डिनर कर रहा होता है। तभी उसके भाई का हम बताएं तो उसका इंटरेस्ट सूख में कुछ ज़्यादा ही है, वो सूख को मैसेज सेंड करने के लिए होता है बट बेचारे की हिम्मत नहीं होती। इसके बाद वो फ़ोन साइड में रख देता है एंड हमें पता चलता है कि योन के भाई का सीक्रेट क्रश है शुक पर, बट बेचारा अभी तक बोल नहीं पाया। इसी के साथ हमारा पार्ट फर्स्ट यहीं पे ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ एंड देखते हैं स्टोरी में आगे क्या क्या होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।